नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost पर और मैं हूं आपके साथ रितिका। टीम इंडिया को हाल ही में अंडर-19 वर्ल्ड कप जिताने वाले खिलाड़ी उम्र की धोखाधड़ी मामले में फंस गए हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं तेज गेंदबाज राजवर्धन हंगरगेकर की, जिन पर अपनी उम्र कम दिखाने का गंभीर आरोप लगा है। क्या है ये पूरा मामला, आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले जान लेते हैं कि आखिर जिस युवा क्रिकेटर के हम बात कर रहे हैं वो असल में है कौन। राजवर्धन हंगरगेकर का जन्म 10 नवंबर 2002 को उस्मानाबाद में हुआ था। वो तेज गेंदबाजी और बल्लेबाजी करने में सक्षम हैं। एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ 33 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलकर उन्होंने कपिल देव और हार्दिक पांड्या की याद दिला दी थी। कुछ फैन ने तो उन्हें कपिल देव भी कह दिया था। ऑलराउंडर राजवर्धन हंगरगेकर ने 16 जनवरी 2021 को सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में महाराष्ट्र के लिए टी ट्वेंटी की शुरुआत की थी। उन्होंने 21 फरवरी 2021 को विजय हजारे ट्रॉफी 2020-21 में महाराष्ट्र के लिए लिस्ट ए में पदार्पण किया। अब जानते हैं हंगरगेकर से जुड़े विवाद पर, तो मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो हंगरगेकर की असल उम्र 21 साल की है। इसके बावजूद वो अंडर-19 वर्ल्ड कप खेलेंगे। हंगरगेकर ने गेंद और बल्ले से बेहतरीन प्रदर्शन किया था और अब टीम इंडिया ने इंग्लैंड को हराकर वर्ल्ड कप में जीत भी दर्ज की थी। हंगरगेकर पर उम्र छिपाने के गंभीर आरोप खेल और युवा विभाग के आयुक्त ओम प्रकाश बकोरिया ने लगाए हैं। इस आईएएस अधिकारी ने बीसीसीआई को एक खत लिखा है जिसमें उन्होंने हंगरगेकर के खिलाफ सबूत भी भेजे हैं। शिवसेना के मुखपत्र सामना में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक बीसीसीआई को लिखी अपनी चिट्ठी में ओम प्रकाश बकोरिया ने कहा है कि धाराशिव के मुख्य कार्यकारी अधिकारी राहुल गुप्ता ने राजवर्धन हंगरगेकर की जन्मतिथि की पुष्टि की है। उनके मुताबिक राजवर्धन टेरना पब्लिक स्कूल धाराशिव के छात्र हैं और स्कूल रिकॉर्ड में पहली से सातवीं कक्षा तक की हंगरगेकर की जन्मतिथि 10 जनवरी 2001 थी। हालांकि आठवीं में नया एडमिशन देते हुए प्रिंसिपल ने अनौपचारिक रूप से राजवर्धन की डेट ऑफ बर्थ को बदलकर 10 नवंबर 2002 कर दिया था। यानी 14 जनवरी से 5 फरवरी के बीच हुए अंडर-19 क्रिकेट वर्ल्ड कप के वक्त राजवर्धन हंगरगेकर की उम्र केवल 21 साल थी। यहाँ गौर करने वाली बात यह भी है कि अगर बीसीसीआई की जांच में हंगरगेकर दोषी पाए जाते हैं तो इस खिलाड़ी पर बैन भी लग सकता है। साल 2017-18 में वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम के ओपनर मनजोत कालरा भी इसी तरह की उम्र विवाद में फंसे थे और उन पर भी एक साल का बैन लगा था। अगर ऐसा होता है तो हंगरगेकर के लिए ये बड़ा झटका साबित हो सकता है और यही नहीं, इस खिलाड़ी का आईपीएल कॉन्ट्रैक्ट तक रद्द किया जा सकता है। तो ये थी राजवर्धन हंगरगेकर से जुड़ा विवाद और उनके क्रिकेट में सफर की दास्तान। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। किसी नई जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।